हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Sleepy Classes में। दोस्तों कल थर्टी फर्स्ट में है, दो बैचेस शुरू हो रहे हैं Sleepy Classes में। एक तो है बैच थ्री, पूरे साल भर का बैच रहता है पीसीएम बैच। इसका फर्स्ट वीक ओरिएंटेशन लेक्चर से भरपूर रहता है, कौन सी बुक्स पढ़ेंगे, नोट्स कैसे बनाएंगे एंड अदर लेक्चर्स। देन दोस्तों जो दूसरा बैच है that is about answer writing. Answer writing के कोर्सेज हैं, चाहे वो GS के हों चाहे Optionals में Sociology एंड Political Science. तो दोस्तों यहाँ पर मैं कुछ आपसे बातें चाहता हूँ करना about the answer writing batch. जैसे देखिए नोट्स बना रहा हूँ मैं, आप भी प्लीज़ नोट्स बना के काम कीजिए। सबसे पहली बात दोस्तों, हर रोज़ आपको क्वेश्चंस मिलेंगे, ठीक है। एक क्वेश्चन GS का, अगर आपने ऑप्शनल का भी बैच ज्वाइन किया है तो एक क्वेश्चन आपको ऑप्शनल का भी मिलेगा। देन दोस्तों एक क्वेश्चन और एक क्वेश्चन करने में बहुत टाइम नहीं लगना चाहिए, लेकिन initially I would want you to spend जो टाइम जितना रिक्वायर्ड है। एक क्वेश्चन टेन मार्कर क्वेश्चन को सॉल्व करने में मैक्सिमम आपके एट टू ट्वेल्व मिनट्स लगने चाहिए। तो मैं चाहूँगा इनिशियली अगर आपके थोड़ा सा अगर ज़्यादा टाइम भी लगता है तो डोंट रियली वरी, लेकिन ग्रेजुअली बाय द टाइम हम फोर्टी एट्थ क्वेश्चन की तरफ बढ़ें तो आपका टाइम आठ मिनट के आसपास आ जाना चाहिए अगर एक टेन मार्कर क्वेश्चन है। अगर फिफ्टीन मार्कर क्वेश्चन है अकॉर्डिंगली बारह मिनट हो जाएगा। तो ठीक है, गेटिंग इट। तो आप इनिशियली चाहे आप टाइम ज़्यादा लगा लीजिए, लेकिन आप अंत तक तो आठ मिनट में प्लीज़ इसको लेके आने की कोशिश कीजिएगा। सबसे पहली बात कि टाइम लिमिट की रिस्पेक्ट कीजिएगा। एक ही टाइम बांधिए दिन का जब आप ये सवाल अटेम्प्ट करें। क्वेश्चन तो आपको मॉर्निंग में मिल जाएंगे, लेकिन आप, मैं चाहूँगा कि एक टाइम बांध लीजिए, चाहे दोपहर को दो बजे, चाहे जब भी आपको कन्वीनियंट लगे, जब आप बैठ के ये दो क्वेश्चन बैक टू बैक लिखें। एंड अब चाहे वो GS का एंड देन ऑप्शनल का, जैसे भी आप प्लान कर सकते हैं, तो अकॉर्डिंगली एक टाइम के हिसाब से कीजिएगा, रेगुलरिटी रहेगी। देन दोस्तों यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आप प्रोक्रेस्टिनेट मत कीजिएगा राइटिंग को। सात दिन मिलेंगे आपको एक क्वेश्चन को लिखकर सबमिट करने में, सात दिन के बाद बंद हो जाएगा, ठीक है। तो इसीलिए अगर आपको चाहे ज़्यादा टाइम भी लगता है प्लीज़ आंसर ज़रूर लिखिएगा, आंसर मिस मत कीजिएगा, ठीक है दोस्तों। एंड देन यहाँ पर एक आपको ऐसा हो सकता है कि कोई क्वेश्चन आपको टॉपिक मुश्किल लगे जिस पर आप चाहें ना लिखना, तो उस पर तो ज़्यादा काम कीजिएगा जो मुश्किल लगता है। तो जो भी आपको आज का टॉपिक असाइंड है दोस्तों, उस टॉपिक असाइंड टॉपिक को पहले दिन में पढ़िए। उसके बाद आप पढ़ने के बाद क्वेश्चन अटेम्प्ट किया, लगा कि नहीं बात नहीं बनी, मुझे अभी भी समझ नहीं आया, तो please go back to the books again. हमने एक एक चीज़ के, अगर आपको लगता है कि कोई आपको पर्टिकुलर रिसोर्सेज में हेल्प चाहिए कि कौन सी किताब पढ़ूं इस टॉपिक पर मेरा वीक है, तो आप you can always ask us, will try to help you, ठीक है, कि कौन सी जो रिसोर्स या बुक हमें पढ़नी चाहिए, चाहे वो ऑप्शनल की बात हो रही है चाहे वो GS की, ठीक है दोस्तों। तो बस यही कुछ सरप्राइजेस भी रहेंगे, कुछ एक ऐसा भी है एलिमेंट कि यहाँ पे अड़तालीस डेज में कि ग्रेजुअल अगर हर रोज़ हम थोड़ी थोड़ी इंप्रूवमेंट करें, अंत तक हम बहुत इंप्रूव कर सकते हैं। फिर दो हज़ार इक्कीस की प्रीलिम्स की तैयारी शुरू कर देंगे and that is how life will go on. Prelims crack करके will come back to mains again, ठीक है दोस्तों। तो इसलिए स्टेपिंग स्टोन मान के चलिए, अड़तालीस days are very important days. And अगर आप दोस्तों बैच थ्री के अगर स्टूडेंट हैं तो ओरिएंटेशन लेक्चर्स प्लीज ध्यान दीजिएगा। शुरू में अपने औजार और हथियार तेज करने की बात करते हैं हम सात दिनों में कि कौन से कौन से हमें बुक्स चाहिए, कौन से हम नोट्स पढ़ेंगे, अखबार कैसे पढ़ेंगे एंड दीज लेक्चर्स, सिलेबस की बात हो जाएगी, सब कुछ, ठीक है दोस्तों।
शुरुआती दिन है, अगर आप बैच थ्री की बात हो रही है, आंसर राइटिंग की अगर हम बात करें तो दोस्तों आंसर राइटिंग में धीरे धीरे स्टेप उठाइएगा, अंत तक देखिएगा, बहुत इंप्रूवमेंट हो जाएगी। ठीक है, चलिए, it's a long journey and rather will be a rapid journey. मिलेंगे दोस्तों आपको अगले वीडियो में बहुत ही जल्द। Bye bye, take care.